मेरे पास पार्टी के नेम दिए गए हैं, यहाँ डेट दी गई है और यहाँ इनकी एजिंग दी गई है, आज के डेट से कैलकुलेट किया गया है। अब हम इसमें pivot table अप्लाई करने वाले हैं। इंसर्ट टैब पे जाएंगे, pivot table पे क्लिक करेंगे। दोस्तों आज आप काफ़ी कुछ नया सीख के जाने वाले हैं, वीडियो के अंदर लास्ट तक बने रहिएगा। ओके करेंगे। अब हम यहाँ एजिंग को लेंगे रो सेक्शन में और यहाँ एजिंग को लेंगे वैल्यू सेक्शन में और यहाँ पे हम इसकी फील्ड चेंज करके यहाँ काउंट कर लेंगे, ठीक है। तो हमारे पास बारह एजिंग की टोटल दो पार्टी है, चौदह एजिंग की टोटल चार पार्टी, इससे हमें पेमेंट कलेक्ट करना है। अब इसमें हम एक कंडीशन अप्लाई करने वाले हैं, ध्यान से देखिएगा। Pivot table एनालाइज पे क्लिक करेंगे, ग्रुप पे क्लिक करेंगे। यहाँ हमारा स्टार्टिंग एंड एंडिंग ऑटोमेटिक लेगा, यानी जो हमारे स्टार्टिंग है बारह एजिंग से शुरू हो रहा है और एंडिंग यानी हमारी जो मैक्सिमम एजिंग है थर्टी फाइव है, ये बाय डिफॉल्ट ऑटोमेटिक लेता है। अब हमें खुद से क्रिएट करना है कि बीस से तीस एजिंग की कितनी पार्टी है, तो हम यहाँ क्या लिखेंगे, यहाँ हम लिख देंगे बस ट्वेंटी और यहाँ बाई में लिख देंगे इलेवन, क्योंकि बीस से तीस के बीच में हमारा इलेवन का डिफरेंस आएगा, ठीक है। और ओके, तो देखिए यहाँ बीस से नीचे जो हमारे टोटल सात पार्टी हैं और बीस से तीस में हमारे ग्यारह पार्टी है, तो इस पर हम फॉलोअप करके इनसे पेमेंट कलेक्ट कर सकते हैं। थर्टी वन से फोर्टी वन फोर।